नमस्कार, मैं kamal shrimali देश विदेश के दर्शकों का स्वागत अभिनंदन करता हूं मेरे इस चैनल khel grahon ka में। साथ ही आप सभी का धन्यवाद करता हूं आपके द्वारा दिए गए सुझावों के लिए, चैनल को पसंद करने के लिए, चैनल के कंटेंट को पसंद करने के लिए। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं कि मैं और मेरी टीम के सभी मेंबर अपनी पूरी जिम्मेदारी से आपके सुझावों पर अमल करेंगे। आपके जीवन में सुख, शांति, सफलता, समृद्धि के लिए हर संभव प्रयास करके उपयोगी कार्यक्रम बनाते रहेंगे। मनुष्य स्वस्थ रहना चाहता है, बिना स्वस्थ रहे भोग हो या योग, उसके सभी रास्ते बंद हैं। वह स्वस्थ रहना चाहता है और वैसा बने रहने की कोशिश भी करता है, लेकिन वह जो चाहता है वह उस रूप में नहीं होता। या तो उसकी मात्रा में कमी होती है और या, या कभी-कभी वह सब कुछ उसकी सोच के विपरीत होता है। क्यों होता है ऐसा? ग्रह अपनी चाल चलते हैं और मनुष्य अनजाने ही रोगग्रस्त हो जाता है। अनुकूल परिस्थितियां प्रतिकूल बनती नजर आती है। इच्छा पूर्ति के लिए तन व मन से स्वस्थ रहना आवश्यक है। याद रखिए, संघर्ष में गति है, गति का ही दूसरा नाम शक्ति है, इसी से जीवन का विकास है। गतिमान जीवन उन्नति, सुख, आनंद, वैभव व हर्ष के द्वार खोल देता है। लेकिन समस्या तो यह है कि ऐसा होता कहाँ है। रोग का आना हुआ नहीं कि नियति, भाग्य, प्रारब्ध को दोष देना आरंभ कर देता है। वह चाहता है कि कोई ऐसा चमत्कार हो जाए कि उसका रोग क्षण भर में दूर हो जाए, लेकिन ऐसा होता कहाँ है। आज मैं कन्या की कुंडली का विश्लेषण कर रहा हूं। इस कुंडली को ध्यान से देखिए। इस कन्या को मात्र 16 वर्ष की आयु में अपनी दोनों ग्लैंड निकलवानी पड़ी, क्योंकि ग्लैंड में कैंसर पनप चुका था। दिसंबर 2018 में पता चला और 13 जनवरी 2019 को ऑपरेशन हुआ। ऐसा क्यों हुआ? jyotish में कारण था। इस उम्र में क्यों हुआ? आदि आदि अनेक प्रश्न हैं। अब कुंडली को आप ध्यान से देखिए। मेष लग्न की कुंडली है तथा राशि भी मेष ही है, अर्थात इनके जीवन का स्वामी, मनस्थिति का स्वामी मंगल है। लग्न पर कोई भी शुभ ग्रह की दृष्टि भी नहीं है। मंगल कुंडली के पंचम भाव में सूर्य के साथ में है। विशेष बात तो यह है कि यह ग्रह अस्त है। अब लग्न जो कि त्रिकोण और केंद्र दोनों ही है, उसका स्वामी पुनः त्रिकोण भाव में स्थित होना राजयोग का कारक है, लेकिन उसका फल उसका फल बहुत ही कम मात्रा में मिल पाएगा, या यूं कहिए कि फल असंतुष्टिप्रद ही मिल पाएगा, सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाएगा। मेष लग्न में शुक्र प्रबल मारक होता है, क्योंकि यह ग्रह सप्तम भाव और द्वितीय भाव दोनों का स्वामी होता है। शुक्र रोग भाव में नीच राशि का होकर स्थित है। अपनी मूल त्रिकोण राशि तुला से द्वादश अर्थात नाश भाव में स्थित है। कुंडली में शुक्र मंगल के नक्षत्र में भी है। मेष लग्न में बुध थर्ड हाउस और थर्ड हाउस का मतलब है अष्टम से अष्टम भाव प्रबल मारक का स्वामी है और रोग भाव का स्वामी भी है। तो थर्ड और सिक्स्थ का स्वामी होकर के बुध खुद सिक्स्थ हाउस में है, अपनी उच्च राशि में विराजमान है, लेकिन वह सूर्य के नक्षत्र में इसलिए सुरक्षित है। अब विशेष परिस्थिति देखिए कि दोनों मारक ग्रह मेष, मेष राशि मेष लग्न के लिए दोनों मारक ग्रह शुक्र और बुध दोनों ही रोग भाव में स्थित है। बुध उच्च राशि का है, शुक्र नीच राशि का है। यह स्थिति नीच भंग राजयोग भी दर्शाती है।
अब रोगजनक स्थितियों का विश्लेषण करते हैं तो देखेंगे कि दोनों मार्ग, दोनों मारक ग्रह वाणी, कंठ, गला, इन सब भावों के स्वामी होकर के कष्टजनक स्थिति में है और इन दोनों ग्रहों पर तथा रोग भाव पर राहु की दृष्टि है। 10 जून 2018 से पूर्व ही शुक्र में राहु की दशा बीत चुकी थी। शुक्र के बारे में आप जान चुके हैं कि वह मारक ग्रह है मेष लग्न के लिए। राहु को ज्योतिष में विषकारक ग्रह माना गया है, अतः राहु का किसी भाव या भावेश से संबंध या राहु ग्रस्त भाव या भावेश का रोग कारक ग्रह से या स्थान से संबंध देह में विषाक्त पदार्थ की मात्रा बढ़ा करके विषजन्य रोग पैदा करता है, क्योंकि राहु के अंदर जहर ज़्यादा है। वो जहाँ देखता है, वहाँ जहाँ बैठता है, वहाँ पर भी पापमय स्थिति उत्पन्न कर देता है। बुध ग्रह का दोष नाक, नाभि या मुंह का कैंसर देता है। शुक्र ग्रह का पापत्व गले या प्रजनन अंगों में कैंसर दे सकता है। अब तक जीवन में मैंने हजारों कुंडलियों का अध्ययन करने पर पाया है कि शनि और मंगल का दृष्टि संबंध अधिकतर कैंसर का कारण बनता है, अर्थात 50% से अधिक संभावनाएं कैंसर की रहती है। और इस कन्या की कुंडली में भी शनि अपनी तीसरी दृष्टि से मंगल को देख रहा है। यह भी एक कारण है कैंसर होने का। ज्योतिष का योग भी यही दर्शाता है कि यदि द्वितीय भाव में पाप ग्रह हो, द्वितीय पाप ग्रह से युक्त होकर के छठे, आठवें या बारहवें भाव में हो, लग्न और लग्नेश निर्बल हो, तो जातक को कैंसर हो सकता है। इसके अलावा अधिकांश मामलों में मंगल, गुरु, शनि का दृष्टि, युति या क्षेत्र संबंध पाया गया है। गुरु ग्रंथि की वृद्धि अर्थात कोई भी गांठ होती है उसको बढ़ाता है, उसका प्रसार करता है, उसको दर्शाता है। मंगल और शनि कालपुरुष की स्थिति में ध्वंसात्मक शक्तियां होने से रोग को जटिल और उग्र बना देते हैं। कोई भी घाव का संबंध सिक्स्थ हाउस या कन्या राशि या मंगल पर पाप ग्रहों की दृष्टि या युति से है और इस कुंडली में यह स्थिति स्पष्ट है। जब इस रोग ने शरीर पर अपना स्थान बनाया तो ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हुई तो गोचर में चल रहे ग्रहों ने भी अपना प्रभाव दिखलाया। जैसे कि 11 अक्टूबर 2018 से बृहस्पति लग्न और राशि से अष्टम चल रहे थे। इस रोग का जनक बुध राशि से अष्टम भाव में विचरण कर रहा था। अब बात करते हैं भविष्य कथन में मुख्य अर्थात दशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतर दशा की, क्योंकि रोग कब होगा इसका निर्धारण दशाओं के माध्यम से ही हो सकता है और सटीक भविष्यवाणी आप दशाओं, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा से ही कर सकते हैं। और गोचर का गोचर जो कि ट्रांजिट बोलते हैं उसका बहुत ही मुख्य रोल होता है कोई भी चीज़ की भविष्यवाणी करने के लिए, और स्पेशली रोग और उसमें भी कैंसर जैसी भविष्यवाणी करना बहुत ही ज़्यादा हिम्मत चाहिए बोलने के लिए, बहुत ज़्यादा एनालाइज करना पड़ता है, बहुत ही कॉन्फिडेंस होकर के फिर आप बोल सकते हो कि बहुत ही गंभीर परिस्थिति है, आपको टेस्ट कराना चाहिए या ध्यान रखना चाहिए।
मेष लग्न में बुध थर्ड और सिक्स्थ हाउस का स्वामी होता है। ज्योतिष के नियमों के अनुसार इन दोनों भावों का आदित्य आधिपत्य अनिष्टकारी है, अर्थात बुध अशुभ फल प्रदान करेगा। जितना अधिक बुध बलवान होगा उतना अधिक स्वास्थ्य के क्षेत्र में हानिकारक, लेकिन धन के क्षेत्र में लाभदायक हो जाएगा। ठीक है, फिर भी बहन भाइयों के विषय में निर्मल बुध अच्छा सिद्ध नहीं होगा, अर्थात उनके जीवन तथा उनकी संख्या को बहुत कम करने वाला होगा। अर्थात बुध यदि निर्बल है तो बहुत कम भाई बहन होंगे। मेष लग्न हो तो शुक्र दूसरे और सातवें भाव का स्वामी बनता है और द्वितीय भाव का स्वामी होने के नाते शुक्र अपनी अन्य राशियों के भाव अर्थात सप्तम भाव के संबंध में काम करेगा। अर्थात यदि शुक्र बलवान हुआ तो एक शुभ ग्रह के केंद्र में स्वामी होने के नाते शुभ नहीं रहेगा। इसलिए शुक्र के आर्थिक क्षेत्र में अच्छा फल करने के लिए आवश्यक होगा आवश्यक होगा कि उस पर शुभ प्रभाव युति अथवा दृष्टि नहीं हो। मेष लग्न में गुरु नवम और द्वादश भावों का स्वामी बनता है। द्वादश का अधिपति होने के कारण गुरु अपनी दूसरी राशि के भाव अर्थात नवम भाव संबंधी फल करेगा। यह स्थिति सुरक्षा प्रदान करती है, यह स्थिति सेफ आदमी को रखती है, क्योंकि बृहस्पति जैसा ग्रह जो कि ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड भी है, यदि आपको सुरक्षित करता है तो आप जीवन को प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात कितना भी स्थिति खराब हो जाए, कितना भी मार्केस हो जाए, फिर भी व्यक्ति बच जाएगा। <coughs> माफ कीजिए, 21 मार्च 2019 से 6 अगस्त 2019 तक यह प्रत्यंत दशा रहेगी और इसी समय बृहस्पति भी राशि से अष्टम भाव में स्थित है। तो फिर स्थिति उत्पन्न होती है कि क्या उपाय करें। तो उपायों के बारे में मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ बताना चाहता हूं कि उपाय का अर्थ यह नहीं है कि आपने ग्रह को अपनी स्थिति से अब छोड़ दिया, बेदखल कर दिया, हटा दिया। जो कुंडली है कुंडली तो वही रहेगी, कुंडली चेंज होने वाली नहीं है। समय ही आपका बदलेगा, ट्रांजिट बदलेगा, ग्रह नक्षत्र जो जो कंटिन्यू चलाए माने वो बदलेंगे, उसी से आपको राहत मिल सकती है और उसी से बहुत ज़्यादा घातक परिणाम आपको मिल सकते हैं। तो उपाय करने में जल्दबाजी नहीं करनी है, उपाय करने में अंधविश्वास नहीं रखना है। और उपाय का मतलब ये नहीं है कि आपको आसपास के किसी भी व्यक्ति ने बतलाया और आपने वो सारे उपाय स्टार्ट कर दिए। कभी-कभी सिर्फ एक छोटा सा उपाय आपको सारी स्थिति है उससे आपको राहत दे सकता है और कभी बहुत ज़्यादा हवन कीर्तन भी व्यक्ति को किसी स्थिति में राहत प्रदान नहीं कर सकते हैं। यह ग्रहों की स्थिति से आप निर्धारण कर सकते हैं और जो व्यक्ति विद्वान होगा, जो योग्य होगा, जिसको एक्सपीरियंस होगा, वो आपको वास्तविक रूप में बता देगा कि आपको क्या उपाय करने की आवश्यकता है। उपाय बहुत से हो सकते हैं, वो व्यक्ति की स्थिति पर भी निर्भर करता है। किसी व्यक्ति की स्थिति ही ऐसी नहीं है कि वो कोई को पूजा पाठ करवा सकते, पूजा पाठ करवा सके, हवन कीर्तन करवा सके, कोई भी आपका जाप करवा सके, तब आप क्या करेंगे? तब क्या उसको अधिकार नहीं है जीवित रहने का, या उसको अधिकार नहीं है भगवान की कृपा या उस ग्रहों की कृपा प्राप्त करने का?
तो जो भी जो भी ज्योतिषी है उनको यह बात ज़रूर ध्यान रखनी चाहिए कि उनको व्यक्ति की परिस्थिति देख करके उपाय बताने की ज़रूरत है। और मैं जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं उन सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप ज्योतिष को अंधविश्वास के रूप में नहीं लें, उसको बहुत ही अच्छे ढंग से समझें, फिर आगे बढ़ें। और कोई भी परिस्थिति हो जाए, कैसी भी परिस्थिति हो जाए, सबसे पहले डॉक्टर की सलाह लेनी है। एक्सीडेंट हो जाता है तब हमने कोई ज्योतिषी के पास नहीं जाना है, सबसे पहले हमने कोई ना कोई डॉक्टर के पास में जाना है ताकि वह व्यक्ति की ज़िंदगी बच पाए और उसका कोई भी जो भी उसके अंग भंग हुए हैं, जो भी उसको कोई चोट लगी है, जो भी खून बह रहा है, उससे वो सबसे पहले सुरक्षित हो। तो अब उपायों की बारी है। उपायों को बहुत अच्छे ढंग से समझने की ज़रूरत है। और यदि किसी को ऐसी कोई परिस्थिति है, मैं चाहता हूं कि ईश्वर नहीं करे किसी को कैंसर जैसा रोग हो, लेकिन हमारे चाहने नहीं चाहने से ऐसा असंभव ऐसा असंभव घटित नहीं हो, ऐसा नहीं होता है। मेरे अपने परिवार में सात व्यक्ति हैं जिनको कैंसर हो चुका है, लेकिन आज की तारीख में वो सब के सब जीवित है और सुरक्षित है और आनंदमय जीवन बिता सकते हैं, आनंदमय जीवन बिता रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि जो ही आपको पता चले कि आपको कैंसर है, तब आपको क्या करना है। जो ही पता चलता है किसी योग्य विद्वान, सबसे पहले जो ही आपको किसी असाध्य रोग होने का पता चले, किसी योग्य विद्वान कर्मकांडी सात्विक पंडितों द्वारा लघु रुद्र करवाना चाहिए। और लघु रुद्र के निर्माल्य जल को, अर्थात जो अभिषेक का जल होता है, शुक्ल यजुर्वेद की रुद्राध्यायी है, उसमें आठवें अध्याय में तीन मंत्र है। अक्षिभ्य के अनुवाक से आपो इष्टामयो, इन तीन मंत्रों से अभिषेक के जल द्वारा मार्जन करना है, अतः उस रोगी को छींटा मारना। मार्जन का मतलब यह है। बुध और शुक्र ग्रह यदि कुंडली में मारक बन रहे हो तो दुर्गा सप्तशती के ग्यारहवें अध्याय में मंत्र संख्या उनतीस पर एक मंत्र है, रोगान शेषान पहन से तुष्टा, उस मंत्र का संपुट लगा करके पाठ करवाने हैं। इस प्रकार के यदि सौ पाठ कोई भी करवा सकता है तो पूर्णतया रोग से मुक्ति होती देखी गई है, वरना जितनी सामर्थ्य है, जितनी शक्ति है, उतना करवाए। हर बुधवार को हरे फलों अथवा हरी वस्तुओं का दान करे। हर शुक्रवार को पक्षियों को जवार डाले और यदि संभव हो सके तो हर शुक्रवार को डिनर में खीर बना करके शुक्र को भोग लगाकर, लक्ष्मी को भोग लगा करके सभी परिवारजन ग्रहण करें या नियम बना लें। और इस खीर का यदि दान भी कर सकते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और क्या उपाय कर सकते हैं कि घर का कोई भी सदस्य रोगी व्यक्ति के नाम का संकल्प लेकर के संपूर्ण बंधन मुक्ति यंत्र का प्रयोग करे। यदि रोगी को कुछ पहनाया जा सकता है तो तो एक संयुक्त पेंडल है, कवच है, मृत संजीवनी कवच, साथ में महामृत्युंजय यंत्र, दस महाविद्या कवच और उसके साथ में राम रक्षा यंत्र, ये चार चीज़ों का एक ही पेंडल बना करके उसकी पूजा करे, प्राण प्रतिष्ठा करे, जाप करवा करके उस व्यक्ति को पहना देना है।
जो भी उपाय करें, मेडिकल ट्रीटमेंट निरंतर करते रहना है। कोई कितना भी मना करे, कितनी भी गारंटी ले, आपने इलाज बंद नहीं करना है। जीवन अमूल्य है और रोगी आपके परिवार का हिस्सा है, आपका परिवारजन है, अतः किसी प्रकार की जोखिम नहीं लेनी है, किसी प्रकार का रिस्क नहीं लेना। इसके अलावा भी उपाय हो सकते हैं जो कि किसी भी व्यक्ति की विस्तृत कुंडली देखने से विश्लेषण करके ही बताए जा सकते हैं। जो मैंने ये उपाय बताए सिर्फ इस कुंडली के हैं, अर्थात ये ध्यान रखना है कि ये सब के सब उपाय जिस व्यक्ति को भी अगर कैंसर है उन सब के लिए मैंने नहीं बताया है। मैंने आपको कुंडली विश्लेषण समस्या समाधान के एपिसोड में यह बतलाने का प्रयास किया है कि व्यक्ति की यदि कोई कुंडली है और उसमें आने वाला समय यदि खराब है, मार्केस है, तो उसको रोग हो सकता है, असाध्य बीमारी हो सकती है और उससे बचने के लिए उसे क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले कारण जानना चाहिए। अगर कारण है तो निवारण है, समस्या है तो समाधान है, और रोग है तो, तो उसके लिए मेडिकल साइंस है, रोग है तो उसका निदान है, रोग है तो उसके लिए पूजा पाठ है, रोग है तो उसके लिए उन ग्रहों के दान, उनका पूजा पाठ, वो जो कुछ भी हो सकता है वो सब आपने करने का प्रयास करना है। प्रयास करने का अर्थ ये नहीं है, प्रयास करने का अर्थ मैं स्पष्ट रूप से बता देना चाहता हूं कि ऐसा नहीं है कि आपको बैंक से लोन लेकर के अपना सब कुछ बेच करके उपाय करना पड़े। आपने मेडिकल साइंस पे भरोसा करना है। अतः जो, जो कुछ भी डॉक्टर इतने साल तक पढ़ करके, इतना एक्सपीरियंस लेकर के जो उनके पास में है, आपने उन पर सबसे पहले अपना कॉन्फिडेंस बताना है ताकि आपका इलाज सबसे पहले हो। जो कुछ भी jyotish है वो हंड्रेड परसेंट आपको ठीक कर देगा, ऐसा अंधविश्वास आपने नहीं पालना है। यदि किसी व्यक्ति के पास में रुपया, पैसा, धन, दौलत, गाड़ी, बंगला, नौकर, चाकर, बैंक बैलेंस सब कुछ है, लेकिन स्वास्थ्य अच्छा नहीं है, तो ये सारी सुख सुविधाएं बेकार है। अंग्रेजी में कहावत है, हेल्थ इज वेल्थ, अर्थात स्वास्थ्य ही संपत्ति है, और यह निर्विवाद सत्य भी है। किंतु आज के इस पॉल्यूटेड एटमॉस्फेयर में, इस संकुलित संकुलित वातावरण में लंबे समय तक बीमारी से दूरी और स्वस्थ शरीर सौभाग्यशाली व्यक्तियों को ही मिल सकता है। अन्य शत्रुओं की बात ही, रोग रूपी शत्रु भी प्राय मनुष्य को घेरे ही रहते हैं। एक रोग ठीक नहीं हुआ कि दूसरा रोग लग जाता है। यह शत्रु तो अन्य सभी शत्रुओं से अधिक भयंकर है। अतः सबसे पहले हमें इस शत्रु का ही दमन करना चाहिए, इस शत्रु को ही मारना चाहिए ताकि रोग नहीं रहे। रोग नहीं रहेगा तो निरोग रहेगा, अतः रोग नहीं रहने का मतलब स्वस्थ शरीर है। और आज के इस प्रोग्राम के साथ में मैं आप सभी को स्वस्थ रहने की शुभकामनाएं देना चाहता हूं। मैं नहीं चाहता कि ईश्वर करे आपको कोई भी रोग हो, कोई असाध्य बीमारी हो, आपके परिवार में भी किसी को बीमारी हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। और इसीलिए हम अपने जीवन को इस प्रकार से जिएं कि हम स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना और अपने बच्चों का ख्याल रख सकते हैं। अपने आसपास जहाँ भी जगह मिले वहाँ पेड़ लगाएं ताकि जितनी ऑक्सीजन रहेगी, जितनी शुद्ध हवा आपको मिलेगी, वो भी आपकी ज़िंदगी में निरोग बनने के लिए ज़रूरी है।
आज बस इतना ही। आपकी कोई भी समस्या हो आप निसंकोच हम तक पहुंचाइए। जो कुछ भी ज्योतिष से संबंधित उपाय होंगे, जो कुछ भी ज्योतिष संबंधित जानकारी होगी, मैं आप तक जरूर पहुंचाऊंगा, इतना मैं विश्वास दिलाना चाहता हूं। नमस्कार।